दोस्तों, अगर बार बार प्रयास के बाद भी आपको आर्थिक नुकसान उठाना पड़ रहा है तो एक बार अपने घर में रखे मनी प्लांट की दिशा ज़रूर चेक कर लें। अगर ये गलत दिशा में लगा हो तो इसकी वजह से भी कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, अधिकांश घरों में छत में या बालकनी में मनी प्लांट का पौधा लगा होता है, लेकिन बहुत से लोग इसे सिर्फ घर में खूबसूरती बढ़ाने के इरादे से लगाते हैं। उन्हें ये पता ही नहीं होता है कि मनी प्लांट सुख और संपन्नता का भी प्रतीक है और अगर इसे घर की गलत दिशा में लगाया जाए तो इसकी वजह से आर्थिक नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। लेकिन वहीं मनी प्लांट को सही दिशा में लगाएंगे तो घर में सुख समृद्धि और बरकत बढ़ती है। तो आज हम इस वीडियो में यही जानेंगे कि घर में मनी प्लांट का पौधा किस दिशा में लगाना शुभ होता है और ऐसी कौन सी दिशा है जिसमें आपको गलती से भी मनी प्लांट का पौधा नहीं लगाना चाहिए। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, वास्तुशास्त्र में दक्षिण पूर्व दिशा को अग्नेय कोण के रूप में जाना जाता है और मनी प्लांट लगाने की यही दिशा सबसे उचित मानी जाती है। इसका कारण ये है कि भगवान गणेश को दक्षिण पूर्व दिशा का स्वामी माना जाता है, इसलिए इसे सबसे शुभ दिशा माना जाता है। इस दिशा में मनी प्लांट लगाने से घर में पॉजिटिव एनर्जी आती है, साथ ही सुख समृद्धि भी बनी रहती है और घर में धन की कमी भी नहीं होती है। इसके साथ ही आपको कुछ और बातों का भी ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, वास्तुशास्त्र की माने तो ईशान कोण यानी उत्तर पूर्व दिशा में मनी प्लांट कभी नहीं लगाना चाहिए। इस दिशा में मनी प्लांट रखने से आर्थिक नुकसान उठाना पड़ सकता है। साथ ही परिवार के सदस्यों के बीच में मनमुटाव और संबंधों में खटास आने लगती है। इसके अलावा पूर्व और पश्चिम दिशा में भी मनी प्लांट नहीं लगाना चाहिए। दोस्तों, मनी प्लांट को घर के बाहर रखने की बजाय घर के अंदर रखना चाहिए। ऐसा करने से घर में पॉजिटिव एनर्जी आती है। लेकिन घर के अंदर भी मनी प्लांट ऐसी जगह पर रखें जहां किसी की सीधी नज़र मनी प्लांट पर ना पड़े। दोस्तों, मनी प्लांट जब बढ़ने लगे तो इस बात का भी ध्यान रखें कि इसकी बेल जमीन पर फैलने की बजाय किसी दीवार के सहारे ऊपर की ओर चढ़े।
ज़मीन पर फैलने वाले मनी प्लांट की वजह से आपके घर में फिजूल खर्चे होने लगते हैं और घर में परेशानियां बढ़ती हैं। इसलिए मनी प्लांट हमेशा दीवार के सहारे ऊपर की ओर बढ़ना चाहिए ताकि आपको भी जीवन में खूब तरक्की मिले और घर में शुभता आए। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।